सुवागत है, भीन साथ. बहुत भूत धन्यवाद. हकी मसब कुछ लोगों को शिकायत होती है, एलर्जी की, कुछ को दिक्कत होती है कि हमें बहुत ज़यादा खुजिली होती है, कुछ लोगों को दिक्कत होती है कि कहीं पर भी अगर हम लोगodusादें, तो वहां पे या तो बड़े-बड़े से डाफ़र जिने बोलते हैं वो पड़ जाते हैं या लाल-ला रैशिस हो जाते हैं तो इस तरीकी की प्रॉब्लम कि लोगों को अबसे जादा होती है और उसके क्या कुछ हो सकते हैं और देखिए इसकिन डोगों में कहलाता है और इसकिन को जब उसके मिज़ाज के खिलाफ कुछ मिल जाता है तो वो ऐलर्जी के रूप नो बरती है अब चाहे वो रैशिज हों चाहे वो ताने निकलें चाहे मौहा से निकलें और बहुत तरह के रोग है इसकिन के सुराइसिस भी इसकिन का ही मर्स है तो इसकिन की खुराक है विटामिन ए और वो बहुत अच्छे किसम की जानी चाहिए एकसर दीखिए मैं बताता हूँ और लोग सुचते होंगे कितना बताता हूं मैं कुछ चीजों को मैं अक्सर अखरोट बताता हूं और अक्सर मैं आपको अलसी बताता हूं तो इन दोनों चीजों में इसकिन की डाइट चुपी हुई है विटामिनी किसी को इसकिन रोग हो तो ये अच्छा काम करते हैं तो बिल्कु दर्श को देखिए यही वो बाते होती हैं जो जाननी बहुत जरूरी है क्योंकि जब आप लोग यह सारी बाते जान लेते हैं तो अपने आपको एक सही उपचार की तरफ आप लोग ले जाते हैं अगर आप लोग लाइब हकीम साहब से बात करना चाहते हैं गरे एक चीज का लाब उठा सकते हैं वो हैं घरेलू नुस्के जो आपकी किच्टिन में मौजूद होते हैं आपकी किच्टिन की जो सामगरी होती है और जो नुस्के यानि की रॉम माटीरियल हकीम साहब आपको बताते हैं बस वो आपको कहीं से भी असली प्राप्त करने हैं ब हकीम सुलिमान खान साहब जो लाइव आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं हकीम सब जब किसी भी व्यक्ति को पैरे में कोई शिकायत होती है या तो वह दर्द की शिकायत करता है या फिर वह जलन की शिकायत करता है कि मेरे तलूओं में जलन रहती है हमेशा या कुछ लोगों में अगर दर्द है या पिंड़ियों में किचाओ है या दर्द है किसी की थाइज में होता है इसा कि दर्द या किचाओ होता है किसी के गुटने में होता है किसी को जलन होती है किसी को सुन होता है और किसी को दर्द किसी को किचाओ ये चार कहफियात अगर किसी में है तो व है कि पैर में है या पिनली में है या थाइज में है लेकिन उसका जो सैंटर होता है मेरे अनुभव के अनुसार कमर में नसों के तबने की वज़ा से होता है अगर हमें कमर के नसों का या डिस का इन जाए तो हम ठीक हो सकते हैं नहीं तो हमेशा हम क्योंकि मर्ज तो पैर में नहीं है दर्द पैर में हैं, लेकिन मर्ज हमारे कमर में होता है, जो हकी मुआध और डॉक्टर इस बात को समझते हैं, वही इसका इलाज कर सकते हैं. MP से हैं देवेंद्र जी स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार जी नमस्कार जी बताईए भाई क्या सवाल है जी हतिम जाम नमस्कार जहिन मेरे मुं में इस सब्सक्राइब नहीं नहीं सब्सक्राइब तो नहीं खाते हो नहीं मैं घटक अमुटक नहीं आख होर है मतलब ए तो मेरी आक यह है कि अंदर रहो तो पीज रहे हैं अपन बाहर जाते हैं तो इस नम्चा का चोंदी से लगती है ठीक है अच्छा दिखिए एक आती है मुंडी बुटी मुंडी बुटी बहुत सस्ती दवा है बटर के बराबर गोलियां समझ लगा उससे बड़ी उससे चोटी मट्रे के बराबर या उससे बड़ी भी होती है चोटी भी ये चार मुंडी बुटी आप लेकर रात को पानी में रख दें और सुबह को उबाल के मुंडी बुटी तो फैंक दें और पानी पीलिया करें सुबह नहार मुंग ए गोल गोल एक तो ये आपकी आँखों के लिए है और ये जो आपके दाने हैं मुह में और आपने काफी इलाज भी कर लिया मल्टी विटामिन्स भी ले लिया सब कुछ करके देख लिया अब एक मावली सा नस्खा में बताता हूं ये आता है सफेद गौन मौरिंगा देखिए ये नकली बहुत मिलता है असली लेना आपका आपकी जिम्मेदारी है सफेद गौन मौरिंगा रोजाना ये रो मैटेरियल है गौन है एक सफेद वाला लेना लाल या पीला कोई दे नहीं लेना बहुत इसमें बहींवानी चल लाई है ये सो दो सो गिराम खरीद ले इसका प आरियल पानी मिला कर या दूद में मिलाकर आप दिन में बस एक बार पी लिया करें ठोड़ासा वक्त लगेगा लेकिन आपको फायदा होना मुमकिन है बाराबंकी से हैं लक्षमी जैसवाल जी स्वागत है आपका हालो हालो जी सवाल कर लिजे नमस्कार नमस्कार अधा बताईए क्या जैसवाल जी क्या सवाल है आपका में हाजिर हूं सर हम तो आपसे अक्तर बात कर लेते हैं जिसके हम आपके बारे में किसी से बुरा नहीं सुनना जाते हैं अगर कोई कहेगा हैं दवाई नहीं आइदा करेगी तो मुझे बहुत चुड़ होती है मेरे भाई को या मेरे अपने को गालियां दे रहा है बहुत बुरा लगता है मुझा लगता है मेरे को तो कि उसके साथ जो आपने बताया था एक वार कि मुंडी भूटी भीगो के रख दीजिए राप में आपके लिए पायदा करेगी तो सुबह गरम किसे पानी पका के आधा हो रही जाए तो पी नहीं है तो ले सकते दौन तीस साथ जी जी ज़रूर ले सकते हैं जरूर ले सकते हैं और कोई सवाल हो तो बताईए बहुत धन्यवाद सर आपके लिए तो बहुत हम लोग बहुत दुआ मनाते हैं कि आप हमेशा बने रहें यह लगता है मेरा कोई धरका अपना हो जब आप से बात करनी हो तो यही लगता है मेरे को ने वाकई मैं बहुत बहुत लखी हूँ कि मुझे आप जैसी बहने मिली हुई हैं जो लाखों और करोड़ों की तादाद में हैं कभी कभी मैं अपने आप को देखता हूँ शर्बिन्दा हो जाता हूँ कि मेरे अपने भी मुझे से इतनी महबत नहीं करते आप लोग बगर किसी बलाकात के और मेरी आवास पर मुझे महबत करने लगए मेरे लिए भगवान के तवफे से कोई कम नहीं है और आप यकिन करें मैं भी आप लोगों के लिए बड़ी द्वाएं करता हूँ और आपकी सेहत की द्वाएं और मश्वरें उस वक्त तक देना चाहता हूँ जब तक मेरा दिमाग काम करता है और खुश रहिए बड़ी द्वा आपके लिए आपके पूरे परिवार के लिए आप हमेशा खुश खुर्रम रहें शादाव रहें आबाद रहें और उससे जो भी सेवा हो सके मेरी जिंदगी में आप मुझसे ले लीजें लता है पंजाब से स्वागत है आपका नमस्कार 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 भूर्बश अधब मैडम जी मेरे सिंब्न सवाल है दी बॉलीए इसकतर गात नदिक्त्क्रा नमस्कार भच्ची सिंबश दुत्स 2 इसकतर विएगं यहत्ची क्या करता है एक साल कबच्चा चsim स आखो करता है ऑट साल के जगाइक करना चैनल के शिarkुरान मैं आहां अंखों में प्रोगिम्स है और तीर निंगालता है अचा आखों में दिक्कत है अंखी हम 95 तीर गंदगी निकलती है तेदी आध जागता है आच्छा ठीक है थीसरा सवाल थीर नभाई है उन्हाइट कि पाई देश आध किया है उन्हाइट कंबन होती है शरीर में पहला सवाल है दस साल का बच्चा है बिस तर पे यूरेन कर देता है इस बच्चे को रोजाना दो अखरोट अपने हाथ से तोड़ें उसका गिरी निकालें और खिलाएं दस किश्मिश के साथ रात को सोते समय अभी गज्जा को रेवडी वगएरा खुब किलाया करें और दो अखरोट और दस किशमिश रोजाना रात को सोतिसा में खिलाए करें और क्या है एक साल का बच्चा है इनका ये कहना है कि वो बच्चा मतलब घूर के देखता है मतलब उसकी पलके कम जपकती है अच्छा ये बच्चे की मा को या तो देखिए दूद पीता हो अगर मा का तो मा को और अगर उसका दूद पीता है दूद जो बाहर का दूद पीता है तो बाहर का दूद पीता है तो एक छोटा चम्मच चाय का भर कर ये बदाम का तेल उसके दूद में मिला दिया करें एक छोटा चाय का चम्मच बढ़ा ने और अगर वो मा का दूद पीता तो मा को दो चम्मच बदाम का तेल रूजाने पिलाय करें, दूद बे मिला कर पिला दें, तो मा के जरीए बच्चे को फायदा होना मुम्किन है, और कमपन होता है. जी जी पच्छ पन साली के हैं? ब्लॉकिज है, दिमाग में आपने बताय जैतूर का सिर्का, रोजाना की पनी मिलाकर रात को सोते समय भाहि को पिलाए कर एक बार या दो बार। दिन में भी पिला सकते और काफी दिन की लगए लेकिन की ये फूंहुनीशिछै के खुलना मुम्कीन है। तो लता जी आपके तीन सवाल थे तीनों सवालों के जवाब आप तक पहुंचा दिये गए हैं नुसकों के साथ लेकिन उसके बाद जुद्धि मैं आपसे कहना चाहूंगी जो एक साल के बच्चे के लिए आपका सवाल था अगर हम उसको सही तरीके से गेस कर पाए हैं तो आ यह शुरू किया आपने हैं तो और यह शुरू किया आपने हैं यह शुरू किया आपने है? हाँ जी शुरू किया एक महीना बीस दिन हो गए सर अच्छा क्या नजर आया अभी पूरे शरीर पे हो जाता है और खुझली बहुत जादा हो जाती है जिसके लिए सैक्राजिन की गोली लेनी लेनी पड़ती है नहीं एक महीने में कुछ फाइदा नजर नहीं आया आपको नहीं सर क्या करते हैं दो दोड़े तो उत नहीं होते तीसरे दिन तो बहुत बुरा हाल हो जाता है ओनी का ठीक है यह बताइए के कलोन जी का नमक कितना लेते हैं अजी सो ग्राम कलोन जी का नमक में पीसफे मिलाया हुआ है आधी किलो अल्पी और किलोंजी का नमक है ठीक है कितना खाते हैं पर एक चम्मच वेट चम्मच ताम को अच्छा आदा आदा चम्मच खाया करें ठीक है और पानी पीना है धाई लीटर रोजाना और सबर करें ये जो 600 ग्राम मैटेरियल है ये खतम होने से पहले आपकी मम्मी को फायदा ममकिन है कोई भी दवा आप लेना चाहें इसके साथ ले सकते हैं कोई मना नहीं ये धीरे धीरे काम करता है और ये काफी दिन चलता है आपको आदा आदा चमच से जादा नले और दो बार ने और पानी धाय लीटर पिए और बीच में कोई भी तबीत फराब हो कुछ भी हो उसकी दवा ले सकते हैं लेकिन ये छोड़े नहीं ये खतम होने से पहले आपकी मम्मी को फाइदा होना मुम्किन है